स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the master पर। हम लोग संविधान के 1000 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज लगा रहे थे, जिसमें आज हमारा तीसरा पार्ट है। तो चलिए बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, समवर्ती सूची के जो विषय होते हैं उसमें विधि निर्माण की शक्ति किसे प्रदान है? तो समवर्ती सूची का मतलब होता है उसमें केंद्र और राज्य दोनों इंक्लूड होते हैं। तो समवर्ती सूची का मतलब केंद्र और राज्य दोनों मिलकर जब विधि निर्माण करते हैं तो ऐसी सूची को समवर्ती सूची कहते हैं। और संघ सूची में केंद्र सरकार नियम बनाती है और राज्य सूची में राज्य सरकार नियम बनाती है। समवर्ती सूची में दोनों मिलकर विधि निर्माण करते हैं, यानी नियम बनाते हैं। अगला प्रश्न है, कुछ इसमें ऐसे टॉपिक दिए गए हैं कौन किस सूची में है। तो वन और पर्यावरण किस में है? वन और पर्यावरण आपका समवर्ती सूची में आता है, यानी कि केंद्र और राज्य दोनों के अंतर्गत आता है। कानून व्यवस्था, कानून व्यवस्था का मतलब होता है पुलिस। पुलिस किसके अंतर्गत आती है? तो पुलिस सबको पता है राज्य सरकार के अंतर्गत आती है, यानी राज्य सूची में आती है। ठीक है। शिक्षा समाचार पत्र ये किसके अंतर्गत आता है? तो शिक्षा समाचार पत्र समवर्ती सूची में आता है। जैसे कि आपको पता होगा प्राइमरी में भी जो बजट आता है वो केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों मिलकर देते हैं। जो आपकी यूनिवर्सिटियाँ होती हैं वो सेंट्रल की यूनिवर्सिटियाँ होती हैं, कुछ कुछ होती हैं राज्य सरकार की यूनिवर्सिटियाँ होती हैं, जैसे बी एच यू और इलाहाबाद ये आपकी सेंट्रल की यूनिवर्सिटियाँ हैं, अवध यूनिवर्सिटी और लखनऊ यूनिवर्सिटी ये आपके राज्य सरकार की यूनिवर्सिटियाँ हैं। तो शिक्षा समाचार किस में है? दोनों सूची में है, समवर्ती सूची और समवर्ती, समवर्ती सूची में है, जिसमें केंद्र और राज्य दोनों मिलकर काम करते हैं। अगला है रेल डाक रक्षा, ये किसके अंतर्गत आता है? तो ये तो आपने देखा ही होगा जनरल लाइफ में कि रेल डाक रक्षा, इस पे पूरा पूरा नियंत्रण हमारा केंद्र सरकार का होता है, यानी कि संघ सूची का विषय है। पंचायती राज किसका विषय है? तो पंचायती राज यानी कि ग्राम पंचायत, जिला पंचायत, ये सब राज्य सूची के विषय हैं। तो पंचायती राज किसका विषय है? राज्य सूची का विषय है। अगला प्रश्न है, ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो जो हमारी ग्यारहवीं अनुसूची है वो हमारे पंचायती राज से संबंधित है। तो ग्यारहवीं अनुसूची हमारे पंचायती राज से संबंधित है। पंचायती राज का सबसे छोटा अंग कौन सा होता है? तो पंचायती राज में खासकर उत्तर प्रदेश में तीन अंग हैं, पश्चिमी बंगाल में आपके चार अंग हैं। तो तीन अंग कौन है? सबसे नीचे आपका ग्राम पंचायत होता है, उसके नीचे खंड पंचायत होता है या ब्लॉक होता है, उसके ऊपर क्या होता है? जिला पंचायत। तो पंचायती राज में सबसे छोटा क्या होता है? ग्राम पंचायत होता है। और ग्राम पंचायत का मुखिया कौन होता है? ग्राम प्रधान होता है। तो ग्राम पंचायत की चुनाव की जिम्मेदारी किसकी है? तो जो ग्राम पंचायत का चुनाव होता है, ऐसा मत समझिएगा कि चुनाव आपके निर्वाचन आयोग कराता है तो ग्राम पंचायत का भी चुनाव निर्वाचन आयोग कराता होगा, ऐसा बिल्कुल भी सोचना गलत है, क्योंकि ग्राम पंचायत का जो विषय होता है वो हमारे दोनों आपके राज्य सरकार के अंतर्गत आता है, इसलिए ग्राम पंचायत का जो चुनाव होता है वो राज्य सरकार कराती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, आपसे बार बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं कि ग्राम पंचायत का चुनाव कौन कराता है, राज्य सरकार कराता है।
पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधि कौन होता है? तो जो पंचायत यानी कि ग्रामीण स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधि वही जो आपका मुखिया होता है यानी प्रधान होता है, जिसे हम ग्राम मुखिया कहते हैं, वही आपके पंचायत स्तर पर राज्य सरकार का प्रतिनिधि होता है। अगला प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था को त्रिस्तरीय कब बनाया गया? तो एक समिति बनी थी जिसका नाम था बलवंत राय मेहता समिति। तो बलवंत राय मेहता समिति ने अपनी रिपोर्ट दिया था, इसी रिपोर्ट के आधार पर पंचायती राज को त्रिस्तरीय बनाया गया। ठीक है, तो किसकी रिपोर्ट में बनाया गया? बलवंत राय मेहता, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या बनाया गया? थ्री, थ्री स्टेट में बनाया गया यानी त्रिस्तरीय बनाया गया। और क्या बनाया गया? पंचायती राज व्यवस्था को बनाया गया। अगला प्रश्न है, सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था कब लागू की गई है? तो सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था गांधी जी के जन्मदिन पर यानी कि 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लागू की गई, 1959 में लागू की गई। कहाँ से लागू किया गया? नागौर से। नागौर कहाँ पर है? राजस्थान में है। तो राजस्थान का एक जिला है नागौर, वहाँ पर सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई। और किस तारीख को लागू, लागू की गई? तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। अगला प्रश्न है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये कब आया था? उन्नीस सौ बानवे में। तो ये उन्नीस सौ बानवे थोड़ा गलत लिखा है, यहाँ पर होना चाहिए था उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक है, जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है ये उन्नीस सौ बानवे में आया था और पास कब हुआ था? उन्नीस सौ तिरानवे में पास हुआ था, इसलिए इसे तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे कहते हैं। और क्या पास हुआ था? पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया था। तो आया था उन्नीस सौ बानवे में और इसको लागू किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में। ठीक है, आगे हम लोग आगे बढ़ते हैं। भारत में नागरिकता का प्रावधान है, तो भारत में कैसी नागरिकता है? एकल नागरिकता है। एकल नागरिकता का मतलब होता है एक समय में आप एक ही देश के नागरिक हो सकते हैं। अगर आप भारत से जाके किसी और देश की नागरिकता ले लेते हैं तो भारत की नागरिकता आपको स्वतः ही समाप्त हो जाएगी, ऐसा भारत के संविधान में लिखा गया है। तो भारत में कैसी नागरिकता है? एकल नागरिकता है। ठीक है, दोहरी नागरिकता कहाँ पर है? अमेरिका में है। भारत की नागरिकता लेने तथा खोने की न्यूनतम अवधि क्या है? तो नागरिकता लेने के लिए आपको 10 साल का इंतजार करना पड़ेगा और नागरिकता अगर छोड़ना हो, खोना हो, तब भी आपको 7 साल का इंतजार करना पड़ेगा। 7 साल का आपको टाइम दिया जाता है नागरिकता छोड़ने के लिए, नागरिकता खोने के लिए, और नागरिकता लेना हो तो आपको 10 साल का वेट करना पड़ेगा। आगे हैं, मौलिक अधिकार संविधान में वर्णित हैं, तो ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सबको पता है। मौलिक अधिकार किस में है? संविधान के भाग 3 में है। और कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक। तो आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक भाग 3 में क्या है? मौलिक अधिकार हैं। मूल संविधान में मौलिक अधिकार कितने थे? तो मूल संविधान में मौलिक अधिकार कितने थे? 7। वर्तमान में कितने मौलिक अधिकार हैं? तो वर्तमान में है 6। एक कम कैसे हो गया? जो संपत्ति का अधिकार था उसे ख़त्म कर दिया गया है, तो 7 से एक ख़त्म करके संख्या रह गई है 6। तो मूल संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? 7। वर्तमान में कितने हैं? 6। आगे बढ़ते हैं।
संपत्ति का अधिकार, अभी अभी बताया था संपत्ति के अधिकार को ख़त्म कर दिया गया था, ठीक है। तो संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की सूची से हटाकर क्या बनाया गया है? विधिक अधिकार बनाया गया है। तो ये भी पूछा जाता है कि संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की सूची से हटाकर कहाँ पर रखा गया है, तो उसे विधिक अधिकारी में रखा गया है। कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल 300 के खंड का में है, 300 का में है, ठीक है। और ये जो रखा गया ऐसा संशोधन किया गया किस संविधान संशोधन के तहत किया गया? तो 44वां संविधान संशोधन 1978, ये सबसे इंपॉर्टेंट आपकी लाइन है। 44वां संविधान संशोधन 1978 में हुआ था। इसमें संपत्ति का जो मौलिक अधिकार था उसे ख़त्म कर दिया गया है, उस संपत्ति के अधिकार को विधिक अधिकार बना दिया गया और कहाँ पर रखा गया? संविधान के आर्टिकल 300 के खंड का में रखा गया है, इसको याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मौलिक अधिकार को संशोधन करने का अधिकार किसके पास है? तो मौलिक जो अधिकार हैं आपके, जो कि भाग 3 में लिखे गए हैं और आर्टिकल 12 से लेकर 35 के बीच में हैं, उसमें संशोधन सिर्फ और सिर्फ संसद कर सकती है। इस पर बहुत विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री के पास इतना पावर नहीं होता है कि वो उसमें संशोधन कर सकें। अगर संसद के दोनों सदन यानी लोकसभा और राज्यसभा दोनों मिलकर उसमें संशोधन करेंगे तभी संशोधन हो पाएगा। आगे बढ़ते हैं। व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा के लिए महत्वपूर्ण रिट याचिका कौन सी है? जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता जो होती है उसकी रक्षा करने के लिए न्यायपालिका यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों एक महत्वपूर्ण रिट जारी करते हैं। उस रिट का क्या नाम है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, ठीक है। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण रिट है जो कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जारी करता है, किसके लिए? व्यक्तिगत स्वतंत्रता की रक्षा के लिए। अगला प्रश्न है, वर्तमान में आर्टिकल इक्यावन है, तो आर्टिकल इक्यावन के खंड का में क्या लिखा गया है? आपको पता है मौलिक कर्तव्य लिखे गए हैं, मूल कर्तव्य या मौलिक कर्तव्य लिखे गए हैं। इनकी संख्या कितनी है? ग्यारह। तो ये एक फैक्ट है, याद रखिएगा। आर्टिकल इक्यावन के खंड का में क्या है? मौलिक कर्तव्य हैं और इनकी टोटल संख्या कितनी है? ग्यारह है। और ये कहाँ से लिए गए हैं ये भी याद रखिएगा, ये आपके रसिया से लिया गया है, ठीक है। ये आपके रूस यानी कि रसिया से लिया गया है। कौन क्या लिया गया है? मौलिक कर्तव्य। इनकी संख्या कितनी है? ग्यारह। और ये कौन से आर्टिकल में है? तो आर्टिकल इक्यावन के खंड का में है। मूल कर्तव्य को शामिल किया गया है, तो यही जो आपके मूल कर्तव्य आपने ऊपर पढ़ा, इसे कब शामिल किया गया? तो इसमें बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में शामिल किया गया। तो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ है, जिसमें हम लोगों ने मूल कर्तव्य को संविधान में शामिल किया। और चवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ है, जिसमें मौलिक कर्तव्य हमारा था संपत्ति का अधिकार, उसे हटा दिया गया। ये दोनों फैक्ट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया किसके कहने पर? तो एक कमेटी बनी थी जिसका नाम है सरदार स्वर्ण सिंह समिति, ठीक है। सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी या सरदार स्वर्ण सिंह समिति के कहने पर, के सुझाव पर संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अस्पृश्यता का अंत किस आर्टिकल में है? तो अस्पृश्यता का अंत आर्टिकल सत्रह में है। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता यानी छुआछूत का अंत के बारे में कहा गया है।
अस्पृश्यता विरोधी अधिनियम यानी छुआछूत विरोधी अधिनियम कब बना था? 1955 में बना था, इसको भी याद रखिएगा। प्रेस की स्वतंत्रता कहाँ पर वर्णन किया गया है? तो प्रेस की स्वतंत्रता जो है आर्टिकल 19 के खंड एक के उपभाग का में है। 19 के खंड एक उपभाग का में हमारी क्या है? प्रेस की स्वतंत्रता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको बहुत ही ध्यान से एक बार सुन लीजिएगा। अगर आप भूल जाते हैं तो दो चार पाँच दिन बाद एक बार वीडियो दोबारा देख लीजिएगा तो सब याद हो जाएंगे। आप जो प्रश्न पढ़ रहे हैं यही प्रश्न बार बार किसी ना किसी एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और आपका जो अगला आगे एग्ज़ाम लगा हुआ है उसमें से ये जो हम प्रश्न पढ़ रहे हैं एक हज़ार प्रश्नों की सीरीज, इसी में से आपको कोई ना कोई प्रश्न देखने को मिल जाएगा। इसलिए ध्यान से सिर्फ सुनते रहिए, आपको टोटल पूरा याद हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा स्तंभ किसे कहा जाते हैं? तो जो हमारा चौथा स्तंभ है वो प्रेस को ही कहते हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया जो हमारे अखबार आते हैं या न्यूज़ चैनल हैं उन्हें हम लोग चौथा स्तंभ कहते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता किस आर्टिकल में है? तो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता जो है आर्टिकल 21 में है, इसको ध्यान रखिएगा। प्राण और दैहिक दैहिक स्वतंत्रता आर्टिकल 21। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण कौन सा आर्टिकल करता है? तो आर्टिकल 29 जो है अल्पसंख्यक जो होते हैं उनके हितों का संरक्षण करता है। 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का व्यवस्था की गई है, किस संविधान संशोधन में किया गया है? तो छियासी जो आपका छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में हुआ था उसके अंतर्गत निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। किसके लिए की गई है? 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए किया गया है। तो छियासीवां संविधान संशोधन सन 2002। 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को जोखिम भरे कामों में नियोजित नहीं किया जाएगा, ऐसा किस आर्टिकल में लिखा है? तो ऐसा आर्टिकल 24 में लिखा है। 14 वर्ष से कम बच्चों को या बालकों को जोखिम भरे कामों में नियोजित नहीं किया जाएगा, ऐसा आपका आर्टिकल 24 में लिखा गया है। अगला प्रश्न है, संसद के कितने अंग होते हैं? तो संसद के तीन अंग होते हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। तो संसद किससे मिलकर बनती है? आपके राष्ट्रपति से, राज्यसभा और लोकसभा, तीन लोगों से मिलकर बनती है। और आपसे ये पूछा जाए कि संसद के कितने सदन होते हैं, तो संसद में सिर्फ दो सदन होते हैं, एक होता है राज्यसभा, दूसरा होता है लोकसभा। और अंग कितने होते हैं? तीन अंग होते हैं। आगे हमारा राष्ट्रपति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न दिए गए हैं। पहला है, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो प्रथम नागरिक सबको पता है राष्ट्रपति होता है। भारत की प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो प्रथम राष्ट्रपति भी आपको सबको पता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। तीनों सेनाओं का अध्यक्ष कौन होता है, यानी तीनों सेनाओं का सेनापति कौन होता है, ये भी सबको पता है, राष्ट्रपति ही होते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति पद की व्यवस्था की गई है? तो आपको पता होना चाहिए कि आर्टिकल 52, आर्टिकल 52 में भारतीय संविधान का जो आर्टिकल बावन है उसके अंतर्गत राष्ट्रपति पद की व्यवस्था की गई है। संसद के प्रथम अधिवेशन का उद्घाटन कौन करता है? तो प्रत्येक वर्ष जो संसद का प्रथम अधिवेशन होता है या फिर लोकसभा जब नई नई बनती है तो उसका जो प्रथम अधिवेशन होता है उसका उद्घाटन हमेशा राष्ट्रपति ही करता है। राष्ट्रपति त्यागपत्र किसे देता है? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को देता है। तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों इंटरचेंज कर लेते हैं अपने त्यागपत्र का। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? तो चाहे राष्ट्रपति हो चाहे उपराष्ट्रपति हो, दोनों का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने की एकमात्र प्रक्रिया क्या है? तो हमारे भारतीय संविधान में आर्टिकल इकसठ है। आर्टिकल इकसठ में किसका वर्णन है? महाभियोग का वर्णन है। तो आर्टिकल इकसठ में महाभियोग के बारे में बताया गया है। इसी महाभियोग के द्वारा कि हम अपने जो राष्ट्रपति हैं उन्हें अपने पद से हटा सकते हैं और इसके अलावा राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने की कोई प्रक्रिया नहीं है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का मासिक वेतन कितना होता है? तो राष्ट्रपति का जो मासिक वेतन होता है वो पाँच लाख रुपया है और उपराष्ट्रपति का मासिक वेतन चार लाख रुपया महीना है। ठीक है, पाँच लाख रुपया महीना और चार लाख रुपया महीना ये आपके प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का वेतन है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल पद के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो तीनों के लिए, यानी कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल तीनों के लिए जो न्यूनतम आयु है वो आपकी पैंतीस वर्ष है। ठीक है, याद रखिएगा। लोकसभा भंग कौन करता है? तो भैया लोकसभा राष्ट्रपति भंग करता है। किस आर्टिकल के तहत करता है, यानी किस शक्ति के तहत करता है? तो भारतीय संविधान में आर्टिकल 85 85 है। आर्टिकल 85 के अंतर्गत राष्ट्रपति को एक शक्ति प्रदान की गई है कि वह लोकसभा को भंग कर सकता है। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है कि लोकसभा भंग किसकी सिफारिश पर किया जाता है? तो ये मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर भंग किया जा सकता है। कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। किस आर्टिकल के तहत करता है? तो आर्टिकल पचासी के तहत लोकसभा को भंग राष्ट्रपति करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मृत्युदंड को क्षमा कौन करता है? तो मृत्युदंड को क्षमा सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति कर सकता है। किस आर्टिकल के तहत करता है? आर्टिकल बहत्तर। आर्टिकल बहत्तर में राष्ट्रपति को एक शक्ति प्रदान की गई है कि वह मृत्युदंड को क्षमा कर सकता है। ठीक है, राज्यपाल मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकते हैं, सिर्फ सजा को थोड़ा सा कम कर सकते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति के चुनाव में कौन-कौन भाग लेता है? तो राष्ट्रपति के चुनाव में संसद के दोनों सदन यानी कि राज्यसभा और लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट जो शब्द है वो निर्वाचित सदस्य का है, यानी कि लोकसभा और राज्यसभा और जो राज्य होंगे, राज्यों की विधानसभाओं के जितने भी निर्वाचित सदस्य होंगे सिर्फ वही राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेंगे। अब निर्वाचित का मतलब ये होता है कि आप लोकसभा में दो लोगों का मनोनयन करता है, कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और राज्यसभा में बारह लोगों का मनोनयन राष्ट्रपति करता है। तो ये दो लोग और राज्यसभा वाले बारह लोग, ये लोग मिलकर राष्ट्रपति का चुनाव का निर्वाचन नहीं करेंगे, ये लोग उस चुनाव में भाग नहीं लेंगे। और विधानसभा में कितना निर्वाचित होते हैं सदस्य, तो एक सदस्य निर्वाचित होता है। तो ये दो, बारह और एक जो विधानसभा है, ये सारे लोग जो है राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग नहीं लेंगे, क्योंकि इनका मनोनयन हुआ है, इनका निर्वाचन नहीं हुआ है। ठीक है, तो संसद, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य मिलकर राष्ट्रपति का चुनाव में भाग लेते हैं, राष्ट्रपति को चुनते हैं। संसद में कौन-कौन आता है? संसद के दोनों सदन आते हैं, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा। आगे बढ़ते हैं, लोकसभा और राज्यसभा के कितने सदस्यों को मनोनीत करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास है? तो ये अभी भी हमने पढ़ा है कि लोकसभा में दो सदस्यों का मनोनयन करता है, कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और ये दो सदस्य होते कौन हैं? एंग्लो इंडियन होते हैं। और राज्यसभा में बारह सदस्यों का मनोनयन होता है, ये मनोनयन करता कौन है? राष्ट्रपति करता है। और किसका करता है? जो कला के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में या समाज सेवा के क्षेत्र में बहुत उल्लेखनीय कार्य किया हो, ऐसे लोगों का मनोनयन राष्ट्रपति करता है। और किसके कहने पर करता है? मंत्रिपरिषद के कहने पर करता है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, महान्यायवादी, उच्च और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, मुख्य चुनाव आयुक्त, इन सब की नियुक्ति कौन करता है? तो ये सारे जो बड़े-बड़े पद होते हैं, इन सारे पदों की नियुक्तियां जो करता है वो राष्ट्रपति ही करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है? तो राष्ट्रपति का चुनाव एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर होता है। एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर होता है। इसकी बहुत बड़ी प्रक्रिया होती है, उसको समझने के लिए टाइम लगेगा, तो बस इतना याद रखिए कि एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर राष्ट्रपति का चुनाव होता है और कौन-कौन भाग लेता है यह भी हम ऊपर पढ़ चुके हैं। अगला प्रश्न है, राज्य मंत्रियों की नियुक्ति का राष्ट्रपति मंत्रियों की नियुक्ति करता है। तो जो राष्ट्रपति होता है, जो हमारे मंत्री होते हैं, यानी रक्षा मंत्री हो गए, विदेश मंत्री हो गए, स्वास्थ्य मंत्री हो गए, इनकी नियुक्ति जो करता है वो किसके कहने पर करता है? तो प्रधानमंत्री के कहने पर करता है, यानी प्रधानमंत्री की सलाह से राष्ट्रपति मंत्रियों की नियुक्ति करता है। किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति जो शासन होता है जिसे हम लोग राज्य आपातकाल कहते हैं, ये किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन है। इसको भी याद रखिएगा, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राज्य आपातकाल जिसे हम लोग राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं का वर्णन किया गया है। और ये लगाता कौन है, यानी घोषणा कौन करता है? इसकी घोषणा राष्ट्रपति करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निर्विरोध राष्ट्रपति कौन चुने गए थे? तो निर्विरोध आपके जो राष्ट्रपति थे वो नीलम संजीव रेड्डी थे, यानी कि इनके अपोजिट, अपोजिट में कोई खड़ा नहीं हुआ था। राष्ट्रपतियों की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हुई। ऐसे कौन से राष्ट्रपति हैं जिनकी मृत्यु कार्यकाल के दौरान हुई? तो दो हैं, फखरुद्दीन अली अहमद और जाकिर हुसैन। फखरुद्दीन अली अहमद और जाकिर हुसैन की मृत्यु उनके पद पर रहते हुए हो गई थी।
प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति कौन थे? तो हमारे बीबी गिरी प्रथम कार्यवाहक राष्ट्रपति थे। राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला कौन है? तो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाली प्रथम महिला हैं कैप्टन लक्ष्मी सहगल। इनके बारे में कुछ जान लीजिए। ये सुभाष चंद्र बोस के साथ में आज़ाद हिंद फौज में कप्तान थी, यानी कैप्टन थी। तो उनका पूरा नाम है कैप्टन लक्ष्मी सहगल। देश की आज़ादी के बाद ये भारत आई और जब राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा था तो उस समय ये उम्मीदवार थी। हालांकि ये चुनाव नहीं जीत पाई थी क्योंकि ये कांग्रेस के अपोजिट में खड़ी थी। उस समय सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस थी, तो कांग्रेस जिसको चाहती थी वही राष्ट्रपति बन पाता था। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का प्रथम महिला राष्ट्रपति, तो ये आपको पता ही होगा, प्रतिभा पाटिल हैं प्रथम महिला राष्ट्रपति। दोनों सदनों के अधिवेशन ना चल रहा हो तो अध्यादेश जारी करता है। कौन जारी करता है? राष्ट्रपति। अब इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, अध्यादेश कब जारी किया जाता है? जब संसद के दोनों सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों नहीं चल रहे होते हैं तब अध्यादेश जारी किया जाता है। जारी कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। अध्यादेश का मतलब होता है आधा आदेश। इसकी शक्ति वही उसी प्रकार से होती है जिस प्रकार से शक्ति संसद द्वारा बनाए गए कानून की होती है। ठीक है, तो ये कौन जारी करता है? राष्ट्रपति जारी करता है। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति को जो शपथ दिलाता है वो भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति को उसके पद की शपथ दिला। हमारा अगला प्रश्न है, संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? तो संसद का संयुक्त अधिवेशन हमारा राष्ट्रपति बुलाता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन है, ध्यान दीजिएगा। जो संयुक्त अधिवेशन होता है यानी कि लोकसभा और राज्यसभा दोनों को जो संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है वो कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है। लेकिन उसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो अध्यक्ष कौन बनता है उस सदन का? लोकसभा अध्यक्ष बनता है। ठीक है, तो बुलाता कौन है? राष्ट्रपति। अध्यक्ष कौन होता है? लोकसभा अध्यक्ष। उन दोनों सदनों की अध्यक्षता करता है, यानी संयुक्त रूप से दोनों सदनों की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करता है। बुलाने की शक्ति किसके पास है? तो बुलाने की शक्ति राष्ट्रपति के पास है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। संयुक्त अधिवेशन में निर्णय किस आधार पर लिए जाते हैं? तो जब लोकसभा और राज्यसभा दोनों संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है तो निर्णय आपका बहुमत के आधार पर होता है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का वेतन कहाँ से दिया जाता है? तो राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का वेतन भारत की संचित निधि से दिया जाता है। तो भारत की संचित निधि से राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का वेतन दिया जाता है। तो आज के लिए बस हमारे पास इतने ही प्रश्न थे। हम लोग आगे अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लगाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो उसको लाइक भी कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। अगर कुछ गलतियां हुई हों तो उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी हमारी नई वीडियो आए वो तुरंत आपके पास पहुँच जाएँ। धन्यवाद।